गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा कल हमने वर्कशीट फोर की थी फ़र्स्ट और सेकंड सम आज हम थर्ड सम स्टार्ट करेंगे बेटा। देखो, इसमें क्या है कि जैसे कल आपने सिंगल सिंगल आपने परसेंटेज को सोल्व किया था वैल्यू निकाली थी, अब आपको ये डबल दिया हुआ है बेटा सम बीच में और डाल के डबल सम दिया हुआ है। हमने दोनों को अलग अलग सोल्व करना है और फिर हमने उसे कंपेयर कर देना है कि किसकी वैल्यू ज़्यादा है। जैसे फ़र्स्ट वन क्या है? Fifteen percent of fifteen percent of two hundred और थोड़ा सा स्पेस छोड़ के लिखो ट्वेंटी परसेंट ऑफ़ हंड्रेड ये हो गया। फिफ्टीन परसेंट का साइन हटाया अपॉन में hundred multiply two hundred. Two zero से ये टू ज़ीरो कट कर दी, फिफ्टीन टू जा थर्टी आ गया। और इधर ट्वेंटी परसेंट का साइन हटाया अपॉन में हंड्रेड, ऑफ़ मीन्स मल्टीप्लाई और हंड्रेड। हंड्रेड से हंड्रेड कट हो गया, कितना आ गया? ट्वेंटी आ गया। अब इसे दोनों की वैल्यू निकाल ली हमने, अब इसे कंपेयर करना है कि find which is more of the two, दोनों में से कौन सा ज़्यादा है। देखो देखने में थर्टी और ट्वेंटी दोनों को कंपेयर कर सकते हो आप, तो यानी थर्टी ज़्यादा है तो आप लिखोगे fifteen percent of two hundred is more. ठीक है बेटा, इस तरह से आप करोगे और इसी तरह से <clears throat> आप ये बी पार्ट भी सोल्व करोगे, इसी तरह से कटिंग करके इसी तरह से आप बी पार्ट सोल्व करोगे और इसे आप अपने आप करोगे। ठीक है बेटा, अब नेक्स्ट हम चलते हैं बेटा वर्कशीट फाइव। वर्कशीट फाइव में क्या है देखिए इधर, सोल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस. अब आपको जो है क्वेश्चंस दिए हुए हैं और वो किस फॉर्म में दिए हुए हैं, वर्ड प्रॉब्लम की फॉर्म में दिए हुए हैं। जैसे Rohan gets thirty eight out of fifty in his monthly test of mathematics. क्या है, रोहन के थर्टी एट मार्क्स आए, कितने में से आए, फिफ्टी में से, यानी टोटल मार्क्स कितने थे, फिफ्टी। मैंने आपको क्लासरूम में वर्कशीट थ्री करवाई थी, सेम ऐसे ही था कि रोहन के फिफ्टी मार्क्स में से थर्टी एट आए, यानी टोटल मार्क्स थे फिफ्टी, रोहन ने कितने स्कोर किए, thirty eight. Express his marks in percentage, तो उसके मार्क्स परसेंटेज में बताओ। ठीक है, पहले तो हम स्टेटमेंट लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे वर्कशीट फाइव पूरा जैसे आपको लिखवाया ना, नेक्स्ट पेज पे स्टार्ट करनी है worksheet five, page one hundred fifty five, first sum, solve the following, पूरा जैसे लिखते हैं हम स्टेटमेंट, पूरी स्टेटमेंट लिखनी है। सोल्व द फॉलोइंग क्वेश्चन, फिर A part, Rohan gets ठीक है, thirty eight out of dash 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 करके और लास्ट में इन परसेंटेज ऐसे लिखोगे। फिर आप लिखोगे यहाँ पर, अब सम स्टार्ट करते हैं। देखो क्या क्या पता चला हमें स्टेटमेंट से। टोटल मार्क्स, टोटल मार्क्स कितने थे? <coughs> Sorry, M A R K S, total marks थे fifty. Rohan gets marks, Rohan gets marks, Rohan ने कितने मार्क्स लिए? Thirty eight. Percentage of marks, sorry क्या लिखा जा रहा है, percentage of marks is equal to कितने होंगे? मैम कैसे मार्क्स देती है, मैंने आपको क्लासरूम में यही सिखाया था ना, थर्टी एट आउट ऑफ फिफ्टी ऐसे लिखती है ना मैम। अब हमें परसेंटेज निकालने हैं, परसेंटेज का मतलब मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। इस तरह से आप क्या करोगे, जीरो से जीरो को कट कर दो यहाँ पे, फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, ऐसे। अब क्या रह गया, थर्टी एट और टू दोनों ऊपर हैं, तो आप क्या कहोगे, सेवेंटी सिक्स परसेंट मार्क्स। ठीक है, इस तरह से। अब इसी तरह से B part, in a class of dash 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 और क्या लिखोगे, इन the class लिख दोगे ऐसे। अब क्या है, in a class of forty five students, forty five students की एक क्लास है, सिक्सटी परसेंट आर बॉयज, उसमें सिक्सटी परसेंट क्या है, बॉयज हैं। Find the number of boys in the class, तो बताओ बॉयज कितने हैं। अब देखो आपको परसेंटेज दी हुई है और आपने नंबर ऑफ बॉयज बताना है, तो आप क्या कहोगे, total boys, sorry total students कितने हैं, forty five, percentage of boys कितने हैं, कितने परसेंट है, सिक्सटी परसेंट। अब नंबर ऑफ बॉयज कितने बॉयज हुए, sixty percent of forty five, sixty percent को हटाया hundred, of means multiply forty five, one zero से वन जीरो कट हो गई, फाइव टू जा टेन और फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन बॉयज। ठीक है बेटा, इस तरह से ये आपके हुए ए और बी पार्ट, टू सम्स हुए बेटा आपके इस वीडियो में। इसके बाद वीडियो हैवी हो जाएगी, तो आज हम पहले तो थर्ड सम वर्कशीट फोर का करेंगे और फर्स्ट और सेकंड सम वर्कशीट फाइव का करेंगे। ठीक है बेटा, ओके बेटा।